बारिश का असर फसलों पर होता दिखाई दे रहा है। महाराष्ट्र में किसानों की समस्या कम होने का नाम नहीं ले रहे। पहले बारिश में देरी के कारण किसानों को बुआई में नुकसान झेलना पड़ा। उसके बाद जुलाई में भारी बारिश से फसलें पानी में डूबी। वहीं अब डेढ़ महीने के बाद हल्की बारिश हो रही है। इससे रुके हुए कृषि कार्यों में तेजी आई है। किसान निराई गुड़ाई जैसे खेती का कार्य खत्म कर फसल को बढ़ाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन किसानों की चिंता खत्म नहीं हो रही। असल में किसानों ने बारिश के खतरे से फसल बचा तो ली है, लेकिन पर्यावरण में हो रहे बदलाव के कारण फसलों पर कीटों का प्रकोप बढ़ रहा है। नंदुरबार जिले में खरीफ की मुख्य फसल कपास पर रस चूसने वाले कीड़ों का प्रकोप दिखाई दिया है। ऐसे में खरीफ फसलों को बारिश के संकट से निजात मिलने के बाद भी उत्पादन घटने का खतरा बना हुआ है। पिछले साल कपास को रिकॉर्ड रेट मिलने के कारण इस साल नंदुरबार जिले में एक लाख तीस हजार हेक्टेयर में कपास की बुआई हुई है। इसीलिए किसानों को उत्पादन बढ़ने की उम्मीद थी, लेकिन जैसे जैसे फसलें बड़ी होती गई वैसे ही संकटों का सिलसिला शुरू हुआ। फसलों पर कीटों का अटैक बढ़ता गया। किसानों का कहना है कि अब उत्पादन कैसे बढ़ेगा। राज्य में एक जुलाई से बारिश जारी है। उसके बाद से 15 अगस्त तक लगातार भारी बारिश से खेतों में पानी भर गया है। फसल वाले क्षेत्रों में जलभराव से कवक रोगों की व्यापकता भी बढ़ गई है। नतीजन फसल की वृद्धि रुक गई है और बारिश का असर फसलों पर हुआ है। लेकिन अब बदलते पर्यावरण का असर भी दिखाई देने लगा है। वर्तमान में खरीफ की फसल मध्यावस्था में है। सवाल उठता है कि अगर बीमारी का ऐसे ही प्रकोप रहा तो उत्पादन का क्या होगा। कुल मिलाकर सीजन की शुरुआत से ही उत्पादन का खतरा अभी भी बरकरार है और इसे लेकर किसानों में चिंता बनी हुई है। Bureau report, market times TV.